हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पुनेठा आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। आज के इस वीडियो में हम एक जो है रिव्यू करेंगे TCS के प्रोविजन को, जो कि सेक्शन 206C 1H के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा था और कौन से केसेस में इसकी एप्लीकेबिलिटी आती है उसको एक बार रिव्यू करेंगे। ऑल्दो हम इसको काफ़ी बार जो है डिस्कशन कर चुके हैं फुल फ्लैश, ये एक रिविजनरी वीडियो बनाई गई है शॉर्ट में, सो that इसको एक जल्दी से इसका रिकैप किया जाए ताकि हमें शॉर्ट टाइम में कम देर में ही समझ आ जाए कि किस तरीके से हमें 206 1H का कंप्लाई करना है। ये जो प्रोविजन है 206C 1H, ये TCS के रिगार्डिंग में है और TCS ये नया जो है सेक्शन लाया गया है Income Tax Act 1961 के अंदर, सेक्शन 206 1H, जो कि बात करता है TCS का सेल ऑफ गुड्स के केस में। इसमें सेलर कौन होगा, हमें कुछ पॉइंट ध्यान में रखने हैं। सेलर कौन होगा, बायर कौन होगा, रेट क्या रहेगा, एप्लीकेबिलिटी कैसे रहेगी, तो ये सारी चीजें हमें ध्यान में रखनी है। इसको वन बाय वन हम कवर करके चलते हैं। अगर हम सेलर की बात करें तो seller receiving a consideration for the sale goods of the value exceeding 50 lakh. ये कब एप्लीकेबिलिटी आती है इसकी? जब सेलर जो है रिसीव करता है कंसिडरेशन, वो माल बेचेगा और उसके बाद कंसिडरेशन रिसीव जब वो करेगा, वो कंसिडरेशन की जो वैल्यू होनी चाहिए, वो कंसिडरेशन जो अमाउंट रिसीव कर रहा है उसकी वैल्यू जब 50 लाख से ऊपर एक्सीड कर जाएगी इन द प्रीवियस ईयर, तब उस केस में जो है हमारी एप्लीकेबिलिटी आ जाएगी 206C 1H की, राइट। अमाउंट, सबसे पहले हमने बात करी अमाउंट की कि अमाउंट क्या रहेगा। अमाउंट अगर हमारा अमाउंट क्या निकल के आया, हमारी वैल्यू क्या निकल के आई, 50 लाख रुपए, राइट। जब इससे अगर अमाउंट कम है तब इसकी एप्लीकेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं आएगी। अब इसमें कौन सी, जब हम 50 लाख कंप्यूट कर रहे हैं तो कौन कौन सी एक्सेप्शन है, इसमें दो एक्सेप्शन हम कह सकते हैं। एक है एक्सपोर्टेड, अगर एक्सपोर्ट की वैल्यू है तो उस एक्सपोर्ट की वैल्यू को 50 लाख में कंसीडर नहीं करा जाएगा। एक्सपोर्ट की वैल्यू, जब हम 50 लाख की वैल्यू कंप्यूट कर रहे हैं, देख रहे हैं कि 50 लाख एक्सीड हो गया है कि नहीं हो गया, तो उस केस में जो है एक्सपोर्ट जो करे होंगे उसकी वैल्यू को कंसिडर नहीं करा जाएगा। और दूसरा क्या कंसिडर नहीं करा जाएगा, सेक्शन 206C सबसेक्शन 1, 1F, 1G। अगर ऑलरेडी जो है TCS कट रहा है तो उस केस में भी उन ट्रांजैक्शन के ऊपर भी 206C 1H की एप्लीकेबिलिटी नहीं आएगी।
अब ये 50 लाख से ऊपर जब अमाउंट रिसीव होगा तो उसके उस टाइम पे किस रेट पे जो है TCS कलेक्ट करना होगा? तो यहाँ पे लिखा है seller shall at the time of receive, कब कलेक्ट करना होगा? At the time of receipt of such amount collected from the buyer. जैसे ही अमाउंट सेलर जो है बायर से रिसीव कर लेगा तो उस अमाउंट के रिसीव करने के साथ एक एडिशनल अमाउंट वो बा, बा, लेगा बायर से, वो additional amount as a TCS वो कलेक्ट करेगा। और कितना अमाउंट कलेक्ट करेगा? सम इक्वल टू 0.1%, सिर्फ और सिर्फ 0.1%, 1% भी नहीं है ये, 0.1%। मतलब कितना अमाउंट निकल के आता है? हजार रुपए में अगर हम बात करें तो 0.1% हमारा सिर्फ और सिर्फ हजार रुपए के ऊपर सिर्फ और सिर्फ एक रुपए जो है हमारा साथ में TCS कलेक्ट करेगा। तो मतलब टोटल अमाउंट कितना कलेक्ट कर लेगा वो? 1001 कलेक्ट करेगा। हजार रुपए तो उसकी अपनी पेमेंट और एक रुपया एज अ TCS. ये एग्जाम्पल पे, एग्जाम्पल के लिए लिया है क्योंकि ये मल्टीपल, जस्ट सपोज अगर 52 लाख रिसीव किया उसने, अगर उसने अमाउंट रिसीव किया 52 लाख रुपीज, तो 52 लाख 50 लाख तक तो 50 लाख तक में तो नहीं लगना, उससे ऊपर जब वो 2 लाख रुपए जो अमाउंट है, 2 लाख रुपए का अमाउंट, इसके ऊपर कितने परसेंट? 0.1%। तो अमाउंट क्या निकल के आया TCS का? 200 रुपए वो TCS अलग से कलेक्ट करेगा, बावन लाख दो सौ रुपए जो है वो कलेक्ट कर लेगा, राइट। इस तरीके से जो है इसकी एप्लीकेबिलिटी आ जाएगी। यहाँ लिखा है some amount to one percent of the sale consideration exceeding, इसलिए मैंने 2 लाख के ऊपर लिया, 50 लाख को छोड़ दिया और 2 लाख के ऊपर लिया, क्योंकि ब-, जो 50 लाख से ऊपर की वैल्यू है उसके ऊपर करना है। तो 50 लाख के दो पार्ट हो गए, इस, ये बावन लाख के 50 लाख और 2 लाख, 2 लाख के ऊपर जो है 0.1% जो है ले लिया दो सौ रुपए, और इसके ऊपर कुछ भी एप्लीकेबिलिटी नहीं आएगी, ये अमाउंट जीरो रहेगा। तो टोटल TCS कितना रहेगा? दो सौ रुपए का TCS टोटल रहेगा, राइट। इसको मैं पहले भी डिटेल में काफी बार डिस्कस कर चुका हूँ, जस्ट ये एक रिकैप वीडियो है ताकि स्मॉल शॉर्ट में हमें जो है एक बार रिव्यू हो जाए ये प्रोविजन दोबारा से। तो इसके बाद पैन, अगर कोई पैन आधार अपना नहीं देता उस केस में जो है 0.1% की जगह 1% किया जो है TCS कलेक्ट होगा, और वो जो है two zero six double C जो है हमें इस बारे में कहता है कि अगर पैन आधार नहीं देते तो उस केस में जो रेट एप्लीकेबल रहेगा 1% रहेगा। इसकी नॉन एप्लीकेबिलिटी किस रहेगी? If the buyer is liable to TDS, अगर ऑलरेडी जो है बायर TDS लाइबल है TDS डिडक्ट करने के लिए, अगर जब हमें बायर पेमेंट करेगा उसके ऊपर एप्लीकेबिलिटी आती है कि वो TDS काटे, तो उस केस में अगर TDS उसको डिडक्ट, वो TDS डिडक्ट कर रहा है तो TCS की लाइबिलिटी नहीं आएगी। हमारे इन शॉर्ट अगर हम कहें अगर TDS एप्लीकेबल है।
अगर TDS एप्लीकेबल हो रहा है उस ट्रांजैक्शन में then TCS not applicable, right. TDS अगर एप्लीकेबल है तो TCS एप्लीकेबल नहीं रहेगा। If the buyer is liable to deduct TDS under any provision, under any other provision of this act, the, uh, on the goods purchased by him from the seller has deducted TDS, uh, has deducted such amount. तो उस केस में शॉर्ट में हमें ये समझना है कि TDS एप्लीकेबल है, अगर TDS डिडक्ट कर रहा है बायर तो उस केस में सेलर जो है TCS कलेक्ट नहीं करेगा। अब इसमें हमने बात करी थी, हमने बात करी थी रेट, रेट हमने देख लिया 0.1% और अगर पैन नहीं देता तो 1%। एप्लीकेबिलिटी हमने देख ली कि कब कब एप्लीकेबल रहेगा, 50 लाख से ऊपर की अमाउंट पे एप्लीकेबल रहेगा। अब बात रही सेलर कौन है और बायर कौन है, तो आइए बात करते हैं सेलर की। तो सेलर कौन रहेगा इसके लिए? Seller means person whose turnover for the business exceeding 10 crore rupees during the financial year immediately preceding the financial year in which sale of goods is carried out. अगर हम बात कर रहे हैं फाइनेंशियल ईयर 2021, अ, 21-22 की, तो हमें क्या देखना है कि हमारी टर्नओवर 20-21 में कितनी हमारी टर्नओवर थी। टर्नओवर अगर हमारी जो है अगर 10 करोड़ से एक्सीड कर रही थी तो अगर ऊपर थी तो एप्लीकेबल होगा ये प्रोविजन, अदरवाइज ये प्रोविजन हमारे ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर 10 करोड़ से हमारी टर्नओवर नीचे थी तो नॉट एप्लीकेबल, क्योंकि वो सेलर ही की कैपेसिटी में ही नहीं आया। जब सेलर की कैपेसिटी में नहीं आएगा तो प्रोविजन ही एप्लीकेबल नहीं होगा। ऐसे ही इसी वे में हमें बायर भी देखना होगा, लेकिन सेलर में कहा गया है, एक एक्सेप्शन डाली गई है, अगर किसी पर्सन को गवर्नमेंट ने Notification के द्वारा एग्जेम्प्ट किया है, अगर किसी बायर को, किसी सेलर को पर, जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है by notification specified for this subject to such condition अगर उसको एग्जेम्प्ट किया है तो उस केस में जो है उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं रहेगा, उसके ऊपर उसकी एप्लीकेबिलिटी नहीं आएगी, राइट। इसी तरीके से हम आगे देखेंगे कि बायर के बारे में क्या है। बायर में, बायर के केस में कैसे रहता है, बायर के केस में एक्सेप्शन देखनी होगी हमें, बायर के केस में एक्सेप्शन देखनी होगी कि कौन-कौन से बायर जो है एक्सक्लूड करे गए हैं इसके लिए। बायर कौन-कौन से एक्सक्लूड करे गए हैं। पहला सबसे बायर अगर सेंट्रल, अगर जो बायर है वो central government, state government, embassy, high commission, legislation commission, consult, uh, consulate या फिर trade representative of the foreign state है, तो ये सारे जो हैं बायर की कैपेसिटी में एग्जेम्प्ट करे गए हैं। इनसे एडिशनल TCS कलेक्ट नहीं किया जाएगा, इनसे TCS कलेक्ट नहीं किया जाएगा। लोकल अथॉरिटी से भी TCS कलेक्ट नहीं किया जाएगा। या फिर पर्सन इंपोर्ट कर रहा है, अगर जो बायर है वो इंपोर्ट कर रहा है गुड्स इनटू इंडिया और any other person as a central government, तो ये भी एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में है। इसके अलावा अगर सेंट्रल गवर्नमेंट किसी को नोटिफाई करता है, इसके अलावा अगर नोटिफि-, बाय Notification सेंट्रल गवर्नमेंट जो है नो-, बायर की कैपेसिटी में नोटिफाई करता है तो वो भी एग्जेम्प्ट रहेगा। तो ये सारे जो है कौन सेलर रहेगा, कौन बायर रहेगा, ये भी हमने देख लिया। बायर कौन रहेगा, जिसकी प्रीवियस ईयर में टर्नओवर जो है 10 करोड़ से ऊपर हो, और बायर जो है सारे के सारे रहेंगे एक्सेप्ट जो एक्सक्लूजन में आ रहे हैं उसको छोड़ के। तो हमने इसको पूरा रिकैप कर लिया कि सेलर कौन रहेगा, बायर कौन रहेगा, रेट क्या एप्लीकेबल रहेगा और लिमिट क्या रहेगी, किस लिमिट से ऊपर में जो है हमें TCS कलेक्ट करना है। तो ये एक शॉर्ट रिकैप वीडियो थी। अगर इसको डिटेल में समझना है तो आप चैनल में जो है इनकम टैक्स के अलग से प्लेलिस्ट बनाई गई है, उसके अंदर जो है इसके रिगार्डिंग सारी वीडियोस जो है डाल दी गई हैं, वहां पे आप इसको डिटेल में समझ सकते हैं विद एग्जाम्पल जो है वहां पे हमने इसको समझाया है। तो वहां पे उसके बाद भी अगर कोई आपको क्वेरी रहती है तो आप हमें मेल कर सकते हैं TaxGupshup at the rate Gmail dot com पे आप अपनी क्वेरी हमें मेल कर सकते हैं, राइट। तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को क्लोज करते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल देन बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।